दोस्तों, आज जो है हम अपने इस Chrysanthemum यानी कि guldaudi के लिए liquid fertilizer बनाने जा रहे हैं, जो कि आपके संग शेयर करेंगे। साथ में October और नवंबर में इसकी कैसे देखभाल करनी है, जिससे कि प्लांट जो है खूब बुशी हो जाए, जिसके कारण ढेर सारी कलियाँ आएँगी, फिर बढ़िया फ्लावरिंग भी होगी। तो सभी टिप्स आपको इस वीडियो में मिलेंगी। मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. वैसे दोस्तों, ये जो liquid fertilizer हम बनाने जा रहे हैं, ये हमने जो है September से बनाना शुरू कर दिया था और प्लांट में देने लगे थे। दो फर्टिलाइज़र हम डाल रहे हैं इस समय, कौन सा है ये बताएँगे, एक आपके संग शेयर करेंगे। दोस्तों, इस समय जो है Chrysanthemum है ये तेज़ी से ग्रो होंगे क्योंकि इसको जो है मौसम बिल्कुल अनुकूल मिलने लगा है। तो इन सभी केयर टिप्स को आपको ध्यान से मानना है। सबसे पहली चीज़ तो आप ये ध्यान रखना कि आपके प्लांट में कोई भी जंगली घास है, वीड है या फिर अनवांटेड प्लांट है, उसको ज़रूर हटा दीजिए, क्योंकि अगर हम कोई भी खाद liquid fertilizer डालेंगे तो सब जो है यही खींच लेगी, तो इसलिए इनको पहले हटा ज़रूर दीजिएगा। 10 लीटर पानी लिया है। दोस्तों, इस liquid fertilizer के जितने भी गुणों का वर्णन किया जाए ये बहुत कम है। तो अगर आपके पास जो चीज़ हम डालेंगे नहीं है तो इसका हम ऑप्शन भी बताएँगे आपको, क्योंकि ये तो आपको ज़रूर डालना है। दोस्तों, ये है सरसों की खली। अगर सरसों की खली आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह घर में जो काली वाली मोटी वाली सरसों आती है उसको भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है हमने 50 ग्राम्स अंदाज से लिया है, थोड़ी बहुत उससे ज़्यादा है ये। अच्छा, आपकी सरसों की खली अगर पुरानी रखी है तो इसमें देखिए इस तरीके से वाइट कलर की फंगस सी आ गई है, फफूंदी पड़ गई है, तो आप परेशान मत होना कि इससे कोई नुकसान होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, आप आराम से डाल सकते हो। अगर आपके पास काली वाली सरसों है तो आप उसको मिक्सी में पीस लीजिए, वो आप जो है 40 ग्राम्स भी ले लोगे तब भी बहुत है। और मुश्किल से आपको 10 रुपये या 12 रुपये ऐसे पैकेट मिलेगा। तो उसको मिक्सी में पीस लीजिए और उससे ये liquid fertilizer बना लीजिए। इसको जो है मिला करके ढक करके रख देना है और ये आपको जो है 5 डेज़ तो आराम से रखना है। 5 डेज़ के बाद दोस्तों इस तरीके की पोजीशन हो जाएगी। डेली दिन भर में एक बार तो कोशिश करिएगा इसको ज़रूर अच्छे से चला लीजिए। ढकना ज़रूर है, नहीं तो मक्खी मच्छर इसके ऊपर भिनभिनाने लगते हैं और कई बार जो है फिर वो अपने अंडे भी दे देते हैं। तो इसको कवर करके रखिएगा, सबसे अच्छा रहेगा और एक बार चला ज़रूर लीजिएगा। तो आप इसको प्लांट में देना किस तरीके से। अच्छा, हम एक और liquid fertilizer बनाया है हमने, वो भी आपको दिखाएँगे कि वो भी हम देते हैं। मतलब हम जो है इसको इस liquid fertilizer को दे रहे हैं इस समय 15 डेज़ में और फिर दोबारा 15 डेज़ में उसको दे रहे हैं।
तो यहाँ पर मैंने फाइव लीटर्स पानी ले लिया है, जिसमें वन लीटर में ये liquid fertilizer डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा ताकि पूरे में ये मिल जाए। जो दूसरा वाला बनाया हमने वो भी दोस्तों इफेक्टिव बहुत है। तो शुरुआत हमने उससे करी थी, ये वाला सेकेंड टाइम हम दे रहे हैं। तो अब क्या करना है आपको, जिस जिन भी प्लांट्स में आपको डालना है Chrysanthemum के, तो आप एक दिन पहले मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स पहले पानी डाल देना उसमें, फिर ये liquid fertilizer थोड़ा थोड़ा डाल दीजिएगा प्लांट के साइज़ के हिसाब से। जैसे गमला बड़ा है, प्लांट बड़ा है, थोड़ा ज़्यादा डाल दो। जैसे आप सिंपली पानी डालते हो ना प्लांट में, वैसे ही डालना है आपको। बस ये ध्यान रखिएगा मिट्टी थोड़ी सी मॉइस्ट रहे, तभी एक दिन पहले पानी डाल दीजिएगा तो मिट्टी हल्की सी मॉइस्ट रहती है। तो ये आपको फिफ्टीन डेज़ में डालना है। अभी जो है थोड़ा सा हम फिफ्टीन डेज़ में कर रहे हैं, फिर जैसे जैसे हम लोग जो है आगे बढ़ते जाएंगे, मतलब October, पंद्रह October के बाद, तो इसका ड्यूरेशन जो है पहले हम लोग जो है टेन डेज़ कर लेंगे, फिर हफ्ते में एक बार कर लेंगे, ऐसे करेंगे। दूसरा liquid fertilizer भी डालते हैं हम, बताते हैं वो भी क्या है। अच्छा, आपके Chrysanthemum के प्लांट में अगर पत्तियां नीचे से काली पड़ रही हैं, भूरी पड़ रही हैं, आप जो है फाइव ग्राम्स के लगभग साफ फंजीसाइड ले लीजिए और उसको एक लीटर पानी में घोल दीजिए अच्छी तरीके से। फिर जितने भी प्लांट्स की पत्तियां भूरी काली पड़ रही हैं सब में स्प्रे कर दीजिए और प्लांट में जो नीचे की तरफ जहाँ से पत्तियां काली पड़ रही हैं वहाँ पर ज़रूर स्प्रे करिएगा। फंजीसाइड नहीं है तो एक बार हल्दी को भी आप ले करके हाफ टी स्पून हल्दी को लेकर के पानी में घोल करके भी स्प्रे कर सकते हो और रिपीट करिएगा टेन डेज़ में। प्लांट्स की पत्तियां हटा करके नीचे की तरफ ज़रूर डालिए, क्योंकि जो अंदर की पुरानी पत्तियां हैं वो ज़्यादा ब्राउन पड़ रही होगी। तो इस समय ये काम करिए। मिलीबग्स वगैरह से कैसे बच सकते हैं वो हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं, जिसमें कि हमने आपके संग शेयर करा है कि मैं कैसे करती हूँ, जिसमें मैंने बताया था कि September और October में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, तो आप देख सकते हो। तो एक liquid fertilizer तो मेरा फिफ्टीन डेज़ में ये हो गया। दूसरा दोस्तों ये है, शुरुआत हमने इससे करी थी, इस liquid fertilizer से। ये मैंने जो था September की शुरुआत में बनाया था। इस liquid fertilizer को बनाने के लिए मैंने वन के जी के लगभग कंपोस्ट लिया था। आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद भी ले सकते हो। उसमें जो है वन टेबल स्पून के लगभग नीम की खली और one table spoon bone meal mix करके रख दिया था। टेन लीटर पानी था। फिर जो था इसको मिला करके ढक के रखा, डेली एक बार चलाते रहे थे इसको। ये जो था वन वीक में रेडी हुआ था। बदबू थोड़ी सी ज़्यादा आती है इसमें, तो इसलिए ढक के रखिएगा। इसके बाद एक हफ्ते के बाद इसका जो है एक लीटर मैंने liquid fertilizer लिया, उसमें टेन लीटर पानी मिलाया। यह ध्यान रखिएगा, टेन लीटर मिलाया। और फिर जो था मैंने अपने guldaudi Chrysanthemum है इस पर मैं सब में मैंने डाल दिया था।
इस प्रकार से पहला डोज दोनों फर्टिलाइज़र का 15 15 डेज़ में, फिर जो था 10 डेज़ में होगा, फिर वन वन वीक में होगा, जब तक कि कलियाँ ना आ जाएँ। कलियों के बाद भी वन वन वीक ही रहेगा दोस्तों। उसके बाद जो है कलियाँ खिलने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है। इस बीच में आप जो है पूरा October भर पिंचिंग करते रहिए अपने प्लांट की। जो भी आपको थोड़ी बड़ी जो है जाती हुई टहनी दिखती है इसकी आप पिंच कर दो, क्योंकि फिर उस एक टहनी की जगह आपको दो टहनियाँ मिलेंगी और दो टहनियों में कलियाँ भी ज़्यादा मिलेंगी। तो पिंचिंग करना बिल्कुल मत भूलिएगा। पूरा October भर, इवन हम कहते हैं कि आप नवंबर के फर्स्ट वीक तक भी पिंचिंग कर सकते हो, लेकिन उसके बाद ज़रूर बंद कर दीजिएगा, क्योंकि फिर प्लांट जो है कलियाँ बनाने लगेगा। सपोज़ आप पिंचिंग करते हो, आपको हाथ से फील होता है कि प्लांट में कलियाँ बन रही हैं, टिप में पता लग जाता है दोस्तों, तब आप पिंचिंग मत करना, कलियाँ आने देना और इस तरीके से फिर फ्लावरिंग भी होती रहेगी। पानी का ध्यान रखिएगा, मिट्टी को मॉइस्ट रखिएगा, सूखने मत दीजिएगा। हमारे यहाँ धूप बहुत ज़्यादा आजकल पड़ रही है, तो कई बार जो है पानी आनी का थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, जिसके कारण पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं। और गमले में भी पानी स्टोर हो जाता है, रुक जाता है, तो भी पत्तियाँ पीली पड़ने लगती हैं। तो मिली बग्स वगैरह इस समय लग सकते हैं आपके, एफिड्स वगैरह, तो उस पर एक वीडियो मैंने बना रखा है ऑलरेडी, जिसमें बताया है कि नव September October में क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैंने ट्रीटमेंट दिखाया है कि मैं कैसे मिली बग्स इन सबको हटाती हूँ, तो आप भी वो चीज़ अपना करके हटा सकते हो। बहुत ही दोस्तों आसान तरीका है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सनलाइट जो है हर कीमत में आप जो है फाइव आवर्स की ज़रूर दीजिएगा दोस्त। तो इस तरीके से अपने Chrysanthemum की देखभाल करते रहिए, आपको जो है बहुत बढ़िया फ्लावरिंग मिलेगी। अगर आपकी कोई क्वेरी रह गई हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप दे के जाना। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।